आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न में बोला गया है कि यौगिक की संरचना बनाइए, ठीक है। और दोस्तों हमें यहाँ पर इसका IUPAC में नाम दिया गया है जो कि हमारे पास क्या है, 3-साइक्लोहेक्सिल पेन्टेन-3-ऑल, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर इस, इस तरह से इसका नाम लिख लेते हैं जो कि हमें प्रश्न में दिया गया है। और दोस्तों हम नाम के आधार पर देखेंगे कि ये किस तरह से आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है दोस्तों, 3 साइक्लो, ठीक है। हमें दोस्तों यहाँ पर क्या बोला गया है, साइकिल की संरचना है और क्या है, 3 साइक्लोहेक्सिल, ठीक है। हमें बोला गया है कि ये हमारी किसकी संरचना है, 3 साइक्लोहेक्सिल, और साथ में हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है पेंटेन। और पेंटेन में दोस्तों हम जानते हैं कि कार्बन की अधिकतम संख्या कितनी होती है, वो होती है 5, ठीक है। उसके पश्चात क्या है दोस्तों, यहाँ पर है पेन्टेन-3-ऑल, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर प्रश्न में हमें इस तरीके से IUPAC नाम दिया गया है और हमें बोला गया है कि इसकी संरचना बनानी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम देखेंगे कि यहाँ पर हमें क्या बोला गया है, हमें यहाँ पर दोस्तों पेंटेन बोला गया है। पेंटेन का मतलब क्या होता है दोस्तों, कार्बन की अधिकतम संख्या कितनी होती है, हमारी जो चैन बनेगी वहां पर जो कार्बन की अधिकतम संख्या होगी वो होगी 5 कार्बन की श्रृंखला, ठीक है। तो दोस्तों हमने इसका पहचान कर लिया। अब दोस्तों हमारे पास क्या है, यहाँ पर बोला गया है ऑल। तो दोस्तों हमने यहाँ पर क्रियात्मक समूह की भी पहचान कर ली, ठीक है। और हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो क्रियात्मक समूह होगा वो हमारा कौन सा क्रियात्मक समूह होगा दोस्तों, वो होगा हमारा ऐल्कोहॉल का क्रियात्मक समूह जो कि होता है हमारा OH, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक OH का क्रियात्मक समूह होगा, ठीक है, जो कि तीसरे कार्बन के साथ जुड़ा होगा, तभी यहाँ पर नाम में क्या है, 3 ऑल है, ठीक है। तो अब दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर बोला गया है साइकिल की संरचना। तो साइकिल की संरचना जो दोस्तों हम जानते हैं कि एक गोल घेरे के आधार पर बनती है। तो अब दोस्तों हम इसकी संरचना का निर्माण करते हैं और देखते हैं कि इसकी संरचना किस तरह से बनेगी, जो कि हमें प्रश्न में पूछा गया था, ठीक है। तो अब दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर पेंटेन की संरचना बनाएंगे जो कि हमारी 5 कार्बन की है, क्योंकि इसके नाम में क्या है, पेन्टेन-3-ऑल है। तो सबसे पहले पेंटेन की संरचना बनाएंगे जो कि 5 कार्बन की बनेगी। तो मैं 5 कार्बन इस तरीके से व्यवस्थित कर लेता हूँ जो कि सभी एकल बंध से जुड़े होंगे, ठीक है। तो ये हो गया 5 कार्बन और सभी को दोस्तों मैंने एकल बंध से जोड़ लिया है क्योंकि ये हमारे पास पेंटेन है, ठीक है। अब दोस्तों क्या है, तीसरे नंबर के साथ में हमारा OH समूह है। तो तीसरा कार्बन कौन सा हो जाएगा, अगर दोस्तों मैं नामकरण करूं, जैसे पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा और पांचवा, जो ये मध्य का कार्बन है दोस्तों, ये हमारा तीसरा कार्बन है। तो इसके साथ में मैं क्रियात्मक समूह एक OH बना लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर 3 ऑल है, तो इसके साथ में हमारा एक क्रियात्मक समूह OH इस तरह से जुड़ जाएगा, ठीक है। तो अब दोस्तों हम इस श्रृंखला को पूरा करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा दोस्तों हमारे पास सी एच थ्री, ये हो जाएगा सी एच टू, ठीक है। उसी तरह से ये हमारा अंतिम पद है, तो ये हो जाएगा सी एच थ्री और ये हो जाएगा सी एच टू, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या बोला गया है, 3 साइक्लोहेक्सिल, मतलब कि तीसरे कार्बन में हमारा क्या जुड़ा है, साइक्लोहेक्सिल की संरचना है, ठीक है। और दोस्तों हम जानते हैं कि यहाँ पर हमारे पास क्या बोला गया है, साइक्लोहेक्सिल। तो दोस्तों हेक्सिल किस लिए होता है, हेक्सिल। हेक्सिल तब होता है दोस्तों जब हमारी छह कार्बन की श्रृंखला वाली साइकिल की संरचना बनेगी, ठीक है? क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि छह कार्बन की श्रृंखला हमारी क्या कहलाती है? हेक्सिल की संरचना कहलाती है, जिसे हम कहते हैं हेक्सेन, ठीक है? और यहाँ पर हेक्सिल क्यों कहा गया है? क्योंकि एक साइकिल की संरचना है। तो यहाँ पर जो कार्बन की जो हमारी साइकिल की संरचना बनेगी वो छह कार्बन की होगी, जो कि तीसरे नंबर के कार्बन के साथ जुड़ा होगा, ठीक है? तो तीसरा कार्बन कौन सा है? वो है ये वाला मध्य का कार्बन। तो इसके साथ में हमें एक साइकिल की संरचना जोड़नी होगी, ठीक है? तो ये हो गई हमारी साइकिल की संरचना, इस तरीके से बनेगी, ठीक है? और यहाँ पर है हमारे पास कार्बन छह लेनी होगी, तो हम इस तरह से इसकी श्रृंखला बनाएंगे छह कार्बन की। ये हो गई, ये हो गई हमारी साइकिल की संरचना, जो कि ये हो गई हमारे पास कितने कार्बन की? छह कार्बन की, ठीक है? तो हम कह सकते हैं कि अगर मैं इसे नामकरण करूं तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां। ये हमारी छह कार्बन की संरचना है, जो कि हमारी क्या है? एक साइकिल की संरचना है जो कि गोल घेरे में है। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारी क्या है? साइक्लोहेक्सिल की संरचना है, ठीक है। अब दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हेक्सिल है, मतलब कि कार्बन की संख्या छह है। और दोस्तों ये जो हमारा छह कार्बन है वो इस तरह से व्यवस्थित होगा। तो ये होगा पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां। ये हो गया हमारा छह कार्बन की हेक्सिल की संरचना, जो कि एक घेरे में होगी। तभी दोस्तों ये हमारी क्या होगी? ये होगी हमारी सारे कार्बन एक दूसरे से एक श्रृंखला के तौर पे जुड़े होंगे, जो कि एक गोल घेरे में होगी। ये हमारी क्या कहलाती है? साइक्लोहेक्सिल की संरचना, ठीक है। और यही दोस्तों मैं प्रश्न में बोला गया था कि हमें इसके IUPAC नाम के आधार पर इसकी संरचना बनानी थी, जो कि दोस्तों हम कह सकते हैं कि ये हमारी संरचना यहाँ पर बिल्कुल सही होगी। और यही दोस्तों में प्रश्न में पूछा गया था, जो कि हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको यह प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।